घर से शुरू किया बिजनस करो नम हमारी के बावजूद बनाया 14 लाग का कारुबार हम सब किसी ना किसी जगा पर नौकरी कर रहे हैं अपनी स्किल से लोगों के बिजनस बढ़ा रहे हैं ऐसे में हर कोई चाता है कि वो तरक्की करें जिसके लिए हर दिर नईनी चुनोतियों का सामना करते हैं और अपनी टास्क पूरा करते हैं ऐसे भी कई बार ये भी खयाल आता है कि क्यो ना हम भी अपना बिजनस करें अपनी स्किल अपना बिसनस बनाने में इन्वेस्ट करें लेकिन क्या हुआ के हम ऐसा कर पाते हैं आज हम इस वीडियो के माध्यम से जिसकी कहानी बताने जा रहे हैं वो हैं हम आपकी तरह नौकरी करने वाली एक लड़की जिसके सपने बहुत बढ़े हैं कुछ कड़ दिखा में हमारे सामने खड़ी हैं प्राची भाटिया ने साल 2018 एक ओर्डर मिलने से बिसनस शुरू किया जिसके बाद करोना वायरस महमारी के भी 14 लाक रुपे का कारोबार करने तक का सफ़र दै किया प्राची भाटिया की कहारी उस हर एक शक्स को प्रेरित करेगी जो अपने जी प्राची 45,000 रुपे की नौकरी छोड़ अपने बिसनस में लग गई साथ 2018 में प्राची ने खुद की सेविंग से एक लाक रुपे के निवेश के साथ अपने माता पिता की घर में ही एक छोटे कमरे से घर की सजावट और उफार उत्पाधों से संपन्दि अपने स्टार्ट अप चोखट की नीव रखी करोना महमारी के बावजूद कमपनी ने कुल 14 लाग का कारोबार किया लॉग डॉंग के दुरान जब जादा तर डोग सोशल मीडिया का इस्तेमाल कर रहे थे तब प्राची ने अपने प्रोड़क्स को इन वेबसाइट के जरीए खुब प्रमोशन किया इसका उन्हें लाब मिला और उनके ओर्डर्स की संख्या में बढ़ातरी होती चली गई हाला कि प्राची ने अब एक ओफिस किराय पर लिया है और अपने प्रोड़क्स बनाने और उनको सही सलामत कस्टमर तक ले जाने में मदद करने के लिए इंटर्न, ग्राफिक डिजाइनर्स, फोटाग्रफर्स और विक्रेताओं की एक टीम को काम पर रखा है प्राची ने अपने इंटर्व्यू में अपने आने वाले वर्ष के बारे में बताया प्राची कहती है, दस वर्षों में मैं चाहती हूँ कि चौकट के पास घर के अंदर उप्योग के जाने वाली सभी उतपाद हूँ फरनीचर और परदे से लेकर रसोई के प्रोडक्ट्स और प्लेट तक प्राची की सफलता उन सभी लोगों के लिए प्रेणा स्तोत है जो अपनी जीवन में कुछ करना चाहते है बिजनस करना चाहते है